अर्चू, कोई आया था क्या? हाई, वो कलड़ा जस लड़के ने बाबा की जान बचाए, वह या आया था और है पता है? यह वही लड़का है जिसने उस दिन मुझे बारिश में अपना चाता दिया और भगवान भला करे उस लड़के का और उसके माबाप का भी, जिसने उसे इतने अच्छे संसकार दिये ऐसे लोगों के अच्छाई पर ये दुनिया ठिकी भी है अन्ना कुछ लोग तो क्या हुआई अभी मार्केट से आ रही थे ना, तो मार्केट में एक औरत सबसी वाली के साथ दो-चार रुपयों के लिए ऐसा लड़ रही थे ना हम तुम तो सोच भी नहीं सकते काली गलोच, मार पिटाई, फिर पान छोड़ना आई वो सब हमें किसी से क्या लेना देना और तू कहाँ गे थी? वो नर्वला से बात कर रही थी तो देर हो गए पूरा एपिसोड देखे जी फाइपर हलो सुरेश, मी विनोद बोलतो है यार तेरी हल्प चाहिए थी हाँ बोलना वो डॉंबी वाली पुलीस स्टेशन में कंप्लेन लिखानी है वहां के पी आई जाधव को तू जानता है ना तो ठीक है प्लीज यार तू बेर साचलना यही से साथ में चलते हैं ठीक है थेंक्स यार आए विनोद मंजू, मंजू क्या हुआ विनोद मैं डॉक्र को लेकि आदाओ विनोद मुझे छोड़के कहे मज़ा प्लीज मैं भी दॉक्रीज मुझे कहे छोड़के मज़ा आई कहा मैं बेच्व प्रेशा लाए चालना इसको पेटे रखे लगा वेशन जाओ जल्दी से हीं गरम करके लगा हीं? किसले? वेशू अठे उसको जाने दो ना आई अई तना दर्द नहीं हो रट ठीक हो जागा आई प्लीज वेशू जल्दी लेगा पूरी पूर्शी में तो मानव यार तो कुछ भी बोल ओड़की अर्चना तेरी ही किसमत में है तो करचा शुरू हो गया खुछ भी बोलता है तो कुछ भी बोलता रहता है अरे ज़रा सोच तुझे एक लेकी पसंद आती है हम उससे मिलने जाते है अजिक शाजी तय हो चुकी तुए अदमी को ढूदने से बचाता जो दर्पी का बाप है तेरे से बलाद इंप्रेस है उस दर्पी शाजी तूप जाते है तुझे निहीं लगता ही इन सब चुदों में कही ना कई करनेक्शन है तो सकता है अभे हैं देख मैं नहीं जानता है ये सब चीजे सही है या गलत मैं सही सोसता हूं या गलत या यार मैंने उसका घर देखा उसके घर और हमारे गर में जमीन आस्पांग का फ्रक्राइब में यार मानक्स थेलर न कल भी उसके लिए शेरी में था और आज भी सही मित हैं तो सम्जा करेया मेन है नहीं समझ नहीं अरे मैं समजू नहीं समझो लेकिन एक दिन तूब वहँगे तदिध क्या सब्सक्राइब क्यो Hammel मेरे ताई के शादी अब नहीं हो रही है क्यों वो लड़के वालों की कुछ ज्यादा ही मांगे थे हम अफॉर्ड नहीं कर सकते थे इसलिए अब अब शूर्ण वाष्ण कोई बात में तुम्हारी ताई के लिए अच्छा सेरिश्टा आएगा ठीक है और हाँ, यहाँ, यहाँ वालों पॉफर एपाए जूड़े शूड़े? तुम्हारा यह बिगड़ा आवासे चेरह नहीं? अच्छा हो जाएगा चोड़ना यार क्यों? अणि शारू की मुरी है, शूपर डूपर हिट है सच? हाँ लिकिन छे से नो का शूप चोड़, मैं नहीं आ पाऊंगी तु जानती है ना मेरी आई को, वो मुझे कभी परमिशन नहीं दे तो फिर घर में बताने की क्या जरूरत है? ये क्या बोल रही है तू? हाँ तू एक काम कर, तू घर में कोई और बाहना बना दे कह देना की ओफिस में जरूरी काम है, देर तक रुखना पड़ेगा लेकिन इस तरह जूट बोलना मैंने कभी अरे, जूट बोलकर ऐसा कौनसा बड़ा बाप कर रही है तू? एक फिल्म ही तो है जा, जा कि आई से बात करें अरे, चल मैं चल तू चल ना? चल चल चलो, मैं बिल पे करके आती हूँ रस्मिल का लेना बाट लेना तू गई थी, ना उनसे मिलने कहा? आई इ? हाँ गई थी बस अपनी तरफ से तेरे लिए एक आखरी कोशिश करने गई थी ना कह दिया न, उन्होंने अरे तू क्या हुआ गलत फैमी थी मैं अपनी तरफ से उसे दूर करने की कोशिश करने गईими थी उसे मनाया भी लेकिन आई, कितना कुछ सहेगी तुम मेरे लिए, ऐसा नहीं है अर्चू, तू भी तो सह रही है, और मैं तुझे इस सबसे निकालने की कोशिश कर रही हूँ, एक ना एक दिन मैं जरूर आई, जो हुआ उसे बदलना मेरे बस की बात नहीं थी, लेकिन तेरी शादी में अच्छे घर में ही करवाऊंगी, लेकिन आई, मेरी शादी के लिए तू किसी के सामने गिड़ गिड़ा है, ये मैं नहीं देख सकती, तेरा अपना आत्मसमान, बेटा, तुन्हें मेरे लिए अपनी बढ़ाई छोड़ दी, अपना करियर छोड़ दिया, अपनी मेरी बारी है, और तेरे लिए मैं एक बार नहीं, सौ बार भी किसी के सामने जुखने के लिए तयार हूँ, बस, तेरी जिन्दगी अच्छे से समर जाए, इससे बढ़कर मुझे और कुछ नहीं चाहिए, मानो, कब तक बात नहीं करेगा आपने बाबा से, अब गल्ती हुए याप, माप कर दे है, आई, आई, बाबा से कह दो कि मुझे इनसे कोई बात नहीं करनी है, तू उसके लिए मेरे से कुछ बात मत कर, पहले मेरा घिमाद गरम है, लगता है में उसका मूँ नोची हूँ, आई, बाबा से कहो कि जब तक पीना नहीं चोड़ेंगे, मैं इनसे बात नहीं करूंग, और ये भी मुझे नहीं बात करें तो अच्छा है, ये सा बातों में मसली काम तो भूल गया, आई, सचिन का है, अरे सचिन, वो घर में बैठने वाला है, वो आया, कपड़े बदली क और चला गया, चला, कहां चला गया, अरे उसके वो कम्पिटर के क्लासे शुरू होने वाले है, उदर गया ता, यारी करने के लिए, आई, मैंने सचिन के फीस और किताबों के लिए पैसे रखे थे, आपके बेदी, बेदी, अरे, वो बता रहा था, आई, मेरा ये क्लास खत आई कर रहा है, आई, बैल गणी बोलो, बैल गणी चलो, बैल गणी चलो, पर देखना है, उसके यही मैनच ना, उसे एक दिन बहुत उपर ले जाएगी, और हम सब को फख रहा हो, फिर वही, बस घंटी बचती जा रही है, फोन नहीं उठा रही है, क्या करूं, आड़ आगे पीछे होता है, तु उसकी तरफदारी मत करा, और ये पांच-देस मिरिट का सवाल नहीं है, उसने फोन क्यों नहीं किया, क्योंकि आई की किसी बात की एहमियती नहीं है, लेकिन मैं भी चुप नहीं बैठूंगी, तब तक फोन करती रहूंगी, जब तक उठाती नह साड़े नौ बज गए, अभी तक ये लड़की नहीं आई, क्या करूं मैं इस लड़की का, घर में पहले ही इतना सारा टेंशन, और ये लड़की ऐसा बरताव कर रही है, गहर जिम्मेदारी की हज है, कहा रहे ते तु, हाँ, यू इतनी देर होगे, आट बज आने वाली थ लेकिन बीच रास्ते में बहुत जोर से बारिश होने लगी, मैं फिर भी निकल गई थी, वर्षा जूट तुमने बोला है, गलती तुम्हारी है, और तुम अपनी बहन को दोश कैसे दे रही हो, अरे ये वहाँ पहुचिती गलती से, लेकिन तुमने जो किया है, वो जान भ ये तो तेरी चिंता की वज़े से उस बंगले में गई थी, ना कि तेरी तरह जूट बोलकर जूट, कैसा जूट है, हाँ, जूट, आज ये छे से नौ फिल्म देखने गई थी, जूट बोलकर, और मैं यहाँ चिंता के मारे परी जा रही थी, क्या ये सच्या वर्षा, हाँ जूट बोलकर गई थी, मैं फिल्म देखने, जूट बोलकर गई थी, क्योंकि मैं आई से सच बोलती पर्मिशन मांगती तो आई मुझे कभी चाने नहीं देती, यादा मैंने सब कुछ करके देख ली, और जब किसी भी चीज से बात नहीं बनी तो जूट बोलना पड़ा, आई कौन से जमाने में जी रही हो तूँ, जरा आखे खोल के देखो, दुनिया बदल गई है, जीने के तो और तरीके बदल गए है, तुम्हें बता है, आज कल शाम को साथ बजे दिन खतम नहीं होता, अथा नहीं तूम इस बाद को कब समझोगी, अज कल बच्चे अपनी म आप कैसे हैं, मानव बेटा, आजाओ, खाना लगाती हूँ, चल चल चल, तू बैट, बहात मों दो क्या, लवकर यह दा ला, आई, भाजी कुटली, अरे कोबी बटाटा, अरे आई, चल आजा जल्दी, भूख लगी होगी ना, चल, साथ में खाना खाते, आजा, आई लवक छोले बनाएं, कोबी बटाटा भी है, अरे, हाई, हाँ, यह ले, और घर के बाड़े का पैसा अगले अपते दे दूँगा, अरे, हाई, यह ले, यह ले, यह ले, यह ले, यह ले, कुछ रुपए हैं, रख ले तेरे काम आएंगे, आरे साचन, तू यह पैसे अपने पास प्लास से शुरू होने वाली है तेरी, तेरको जरूत पढ़ेगे इसकी, अरे, नहीं नहीं ददा, मैं जस्ट कर लूँगा, कैसे मैनेज कर लेगा तो, अभी तेरको किताबे खरीदने, आने जाने का खर्चा अलग से, मैं होना घर संभालने के लिए, तू टेंशन क्यों ल अरे, ने, मेरा मत तो वो नहीं था, दादा, अरे, बेटा, रख ले, दादा दे रहा है, तो रख ले, तू अच्छा कमाएगा ना, तो दादा का हाथ बटाना, हूं, थैंक्यू, दादा, अरे, वा, देख, बेटा, तेरी संगत का असर है, ये, भाई का हाथ बटाना चाहता है, देख, मालव, इसकी पढ़ाई पूरी हो जाएगी, तो देख, तेरे साथ ही ये हाथ बटाएगा, धर का आदा जिम्मा अपने कंधे पे उठा लेगा, है ना, ले, देदू, ना, बस अरे, सचीन बेटे, ये पैसे तुने कहां से लाएगा, अरे, हाँ, वो क्या है ना, कि कंप्यूटर क्लासे से इंक्वारी करके लौट रहा था ना, तो एक स्कूल के बाहर बच्चों के एक्जाम्स फॉर्म भरने के 20-20 रुपए मिल रहे थे, तो मैंने फटा-फट से ना, और 200 रुपए कमाने, अरे, वाह, अच्छा, आई, बाबा कुछ है, वो कहां जाएगा, एक तो थेटर, या दूसरा दारू का अड़्डा, तीसरा कोई ठीकाना है तेरे बाप का, जाने दू, तू उसके बारे में पूछी मत, अरे, हाँ, सचीन, जिन्दगी में तू कुछ भी कर, लेकिन तेरे बाप जैसी एक्टिंग मत करना, मेरे बेटे, क्या हुआ, पानी दे, पानी दे, पानी दे, ये डाल, डाल, अरे, आस्ते, आस्ते बेटा, ले, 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 हाँ, अरे, आई, तू खाना का, तुझे भी भुख लगा होगा ना, आई, तु कब तक आ कहले ये काम करते रहेगी, तुझे तो आप दादा की शादी करवा देनी चाहिए, क्यों दादा? देख, तुझे तो अपने घर की हालत मालूम है, कौन सा बाप तयार होगा हमारे घर में लड़की देने के लिए? आई, तु अभी तक वर्षा के बारे में सूच रही है, समझ में नहीं आ रहे बिटा, हो क्या रहे हैं हमारी घर में? रोज नहीं प्राब्लम, रोज नया दुखड़ा, पहले तो तेरे साथ इतना बड़ा खाथा हुआ, जब उस से संबले, तो तुम्हारे पापा अचानक, अचानक रात को उटकर, घर छोड़कर चल दिये, ना मेरे बारे में सोचाना, तुम सब के बारे में, भला हो उस लड़के का, जिसने एन वक्त पर आकर उनकी जान बचाई, वरना, उस लड़के ने बाबा के ने, मेरे भी जान बचाई थी, मतलब, हाँ आई, अर्चु मुझे उस लड़के से मिलना है, उसे धन्यवाद देना है, उसके इतने एहसान है हम पर, उस दिन वो यहाँ आये था, लेकिन मैं घर पर नहीं थी, लेकिन अब, अब किसी भी तरह उसे आई, बाबा के पास उसका नंबर है, हाँ, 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 क्या बात है, पुजा के खाली, पुजा, तुम, तरह जनम दिने न, मंदिर गई थी, तेरी लंबी उमर की प्राथना करने के लिए, और साथ सी साथ इस साल तेरी शादी की भी, भाजीत, देख बीटा, जो हुआ उसे भूल जा, अब तो अर्चना को भी उसकी किया की सजा मिल गई है, तो तु क्यों उस बाद को लेकर अपना दिन कराब कर रहा है, देख, मैं तेरे लिए मनीशा से भी अच्छी और अमिर लड़की डूड़ूंगी, अरहां, शाम को बर्दे पाथी है, लगभख सारी इंविटेशन बेजी जा चुकिये, सिर्फ मन्जू के यहां, आई, मन्जू के घरवालों के इंविटेशन देने कोई ज़रत नहीं है, मैं उन लोग अपने नजरों के सामने प्रदाश नहीं कर सकता, तो बुलाने का सवा ज़रत नहीं है, मैं सिर्फ मन्जू के बात कह रहे है, कोई ज़रत नहीं है आई, वो भी ससरालोलों के रंगों में रंग चुकी है, औरना मेरे साथ यसी बद सलोकी नहीं करती हो, अजित, हजित, कैसी बात कर रहा है तो, बहन है वो तेरी, घुसे में कही उची नीची बात के गई हो तो, रिष्टा तोड़ोगे क्या, बश्में में तो दिन रात लड़ते थे, लेकिन बाहन में मान भी जाते थे, ये बाई बैन का रिष्टा तो ऐसे ही होता है, इसमें इतनी भी क्या नाराज की, देख, मैं मन्जू को बर्ड़े पर भुलाऊंगी, वो सरूर अब तू नामत कर, हाई, हाँ, एक मिनट, बिनुत, एक मिनट को संभालो, हाँ, ठीक है, हाई, बोला, क्या बोलो, सुबह से तेरे फोन का इंतजार कर रहे थी, आके रहा नहीं गया तो, क्यो, आज कुछ खास बात है, नहीं है, मैं जो इतनी भी क्या नाराज गी, अपने भाई का बूर्दी भूल गई तू, आई, आई, सो सॉरी, वो, आज घर में कुछ टेंशन थी, इसमें नहीं क्या बात है, जब तक अर्चन उस घर में रहेगी न, टेंशन तो होती ही, भाई मी, आपका टिफिन रिडी है, उधार रख तो, ड़ता, आप जाना नहीं, मैं अ आई की बात नहीं मानोगी क्या, देख मन्जू, अच्छा मोका है, इसी बाहने दोनों में सुला हो जाएगी, मैं तेरी राह देखूंगी, ठीक है, आई, बाई मिनोद, कहीं बाहर जा रहे हो क्या, वह आई मैं मन्जू को साथ फिल्म देखने जा रहा था, अरे क्यों, उसी रहने दो वहां दो तिन दिल, रसी काताई को भी अच्छा लगेगा, और मन्जू का भी दिल बहल जाएगा, वह आई, एक्चली मैं मैं मन्जू के साथ फिल्म मैं भी आएगे फिल्म देखने दादा, और मन्जू जाएगे, अब मन्जू जाएगे, क्योंकि सब दो ही टिकेट लिया है, मैंने, क्योंकि सब कुछ बता है, हमें पता भी नहीं चला, अरे मालूम तो मन्जू को भी नहीं है, सुप्राइज है ना, डादा, आप इसकी बा तेन के खाना भी किलाना मेरी बहु को थीए ओगाना, ठीक आई, ऑगे और तुके, बाए पूणी, बाए थैंक यू, थैंकु थैंक यजू थैंक्स रख, थैंक्जू, थैंक्यू 텐長 कि एक्स्कूस मी तैयार होगी तू आई अजी तब तक नाराज है मुझसे तू चल तो सही चल आई पर तू चल तो अह बहुत अच्छा लगा आप लोग आया है कि अजी कि मैंनी है अब मेरी तरफ क्या देख रहा है पहर इसने की है ना अब तू क्यों इतना अकड़ रहा है चल बात कर उसे अरे उसने जो भुआ था उसे भूल जाओ बेहन है वो तेरी भाई बेहन के जगड़े की उमर प्यार से बड़ी नहीं होती है चल अजी मैं तुम्हारे लिए ये गिफ्ट लाएं रिस्ट वाच है एक तो लेटिस्ट डिजाइन की तुम्हें बहुत पसंद है ला ये लो अब गुस्ट चोर दे तुम्हें अब गुस्ट चोर दे तुम्हें ओके अब गुस्ट चोर दो और दो अब ये अब ये आए तो किति वें ठीक नहीं है तो मैं हरे तो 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 जानों के पस तुने हम जबरूत परसकते हैं वहां गर काम करने के लिए पूई है जबरा सब कर चाती है उछे इस वर फार्ण कि ने बलाएधि को आई सब छूट कियो बोला सुट आई साम छोट कियो बला से ये अज़ ये नाच कि ने लिए है इस बजर पाटी ने उन सारी बातों को भुला दिया अर्चिना की शादी ठूट गई है अच्छा लग रहा है अगर मेरी शादी तो आने के बाद उसकी शादी किसी अच्छे घराने में हो जाती बहुत तखलीफ होती मुझे इसकी शादी के खुशी मेरे बद्रे और अर्चिना के शादी तूटने के खुशी में मुझे केक नहीं खिलागो मिरी मुझे तूटने के तूछétaद ब giàूँमारा है आव्य। यहुशी तूड़ी तूटने के विए है विए है विनूट विए है विए है 6 6 designs अच्छा हो तुम आगे, हम तो तुम्हें इन्वाइट करने ही वाले थे, लेकिन तो तुम्हें बहुत कुछ है ना मेरी बहुत की शादी तूटने से, नहीं विनो, तुमको कुछ गलत लग रहे है, तो सही क्या, तुम बताओ मुझे अभी अभी तुम्हारे भाई ने जो कुछ भी कह, उसका मतलब क्या है, तुम मुझे बताओ मैं तो अब तक ये सोचता रहा, कि अर्चना के किस सा दुश्मनी हो सकती है, अरे उसने किसी का क्या भी गाड़ा है अब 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 उससे दुश्मनी निभाना है तुम्हें गलत लगे हुए है, अचले अब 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 अज तो सारी गलत लगे हैं दूर हो गई है अजी, तुम्हारी शादी तुम्हारी अभू कंझ्री नि क कहा से पूटी है और इल्साम तुम।मीरी बेहन डाल रही हो तुम्हार कन्हे दा अभी आप तो आई थी तना मेरी आई से माफ हे मांग ली और मेरी आई दे माड़हन में आपको माफ पिर दिया था और उसका बन्हा अपने ऐसे दिया मैं तो कबritis maior स्वूच पी नहीं सकता कि आप ऐसे शाजिश में कर सकती क्या क्या क्लावला है बेंडी की वाजी कुछ अच्छ नहीं बना सकती कुछ अच्छ बनाने के लिए कुछ अच्छ सामान होना जरूरी है और अच्छा सामान होने के लिए अच्छे पैसे होने जरूरी है जो हमारे पास नहीं है और हमारे बाप दादा जाते समय चोड़ के नहीं गए खजाना सिवा तुमारे जो कुछ काम का नहीं है तुबा बाद बरिश्टानी की काम तो कल क्यों? अच्छा नहीं होने घर वे काम? एंडी की बाजी? हाँ पीना यह तो होटल मी जाना पड़ता था अपो अच्छा नहीं होटल मी काम जाएगा अगर बीवी आए यहाँ तो आलो आराम से मिल रहा है वो एंडी की बाजी बुल-बुलिट अच्छा वास प्रेस्ट पकाड़े वनाच्छे यहाँ पकाड़े बहुत अच्छे पकोड़े एए ददा बिंडी एक पागल यह पकोड़े कहा है यह तो बिंडी की सब्जी है नहीं आई नहीं मैं कुछ आँच्छ दोगे बाबा मेरा खाना तो होगे और दादा यह पकोड़े नहीं है बिंडी है मानो आज गंपत की टक्रिपे गया था तू पकोड़े खाने तो तेर इसके हाथ के बने पकोड़े तुझे याद आ रहे हैं क्या बाबा? आपने लाटा हो या फिर क्यार का मामला हो पर मैंने तो भीजे डाटा नहीं पुछ पैर व्यार का चक्कर है क्या? नहीं बाबा आपके नाटक में होता होगा यह सब असल जिन्दगी में नहीं हो पूरा एपिसोड देखे जी फाइपर